क्या Bigg Boss के घर में इनकी Wildcard Entry से बढ़ेगी शो की टीआरपी? Bigg Boss में अभी तक के तीन Wildcard Entry हो चुकी है, नेहा भसीन, Raqesh Bapat और राजीव अडाटिया की। वेल, जैसे कि हम सभी जानते हैं कि शो की इस वक्त टीआरपी बिल्कुल भी अच्छी नहीं आ रही है, जैसी एक्सेप्टेशन थी, जैसे और सीज़न को देखा जाए जिनकी टीआरपी बहुत अच्छी आती थी, कंटेस्टेंट भी इस सीज़न के बहुत अच्छे हैं, लेकिन फिर भी उतनी अच्छी टीआरपी नहीं आ रही है। इन सब का रीज़न बताया जा रहा है Bigg Boss में जो इस वक्त फेवरिज्म हो रहा है उसको बताया जा रहा है। बहुत ज़्यादा Bigg Boss के घर में फेवरिज्म हो रहा है, कुछ लोगों को काफ़ी किया जा रहा है, खास करके शमिता शेट्टी को। यहाँ तक कि लोगों ने Bigg Boss का घर शमिता का ससुराल भी बना दिया है, शम्मो का ससुराल बना दिया है, क्योंकि उनको लगता है कि Bigg Boss के घर में सबसे ज़्यादा जो पार्ट लिया जा रहा है यहाँ पर शमिता शेट्टी का लिया जा रहा है। क्योंकि पहले राजीव को भेजा गया कि जो कि शमिता शेट्टी के राखी ब्रदर थे, फिर यहाँ पर राकेश और नेहा को भेजा गया। राकेश शमिता से प्यार करते, शमिता भी उनसे प्यार करती है और नेहा उनकी दोस्त है, जो कि उनके सपोर्ट कहीं ना कहीं Bigg Boss के घर में भी करती हुई दिखाई दे रही है। और कहीं ना कहीं इन्हीं कारणों से टीआरपी जो है ना लो हो रही है, क्योंकि जो फैंस है वो कुछ नए कंटेस्टेंट को देखना चाहते हैं। अब जो एंट्री होने वाली है, इसी वजह से मैंने बोला क्या इनकी एंट्री से शो की टीआरपी बढ़ेगी। मेकर्स को मे भी लग रहा होगा जब भी टीआरपी लो होती है तो मेकर्स कुछ नया करने की कोशिश करते हैं, कुछ नया करते हैं। अब मेकर्स ने ठान लिया है कि Wildcard Entry होगी, क्योंकि कंटेस्टेंट भी अब कह रहे हैं कि घर में सिर्फ लड़के लड़के दिख रहे हैं, लड़कियां नहीं दिख रही। अगर आपने पिछले एपिसोड देखे होंगे जहाँ पर शमिता कहती थी Bigg Boss प्लीज़ और राकेश को भेजिए, मुझे बहुत उसकी याद आ रही हैगी, नहीं भेजना उसको तो नेहा को भेज दीजिए। तो Bigg Boss इतने ज़्यादा मेहरबान हो गए, उन्होंने दोनों को ही भेज दिया। अब यहाँ पर जो Nishant Bhatt हैं Bigg Boss ओटीटी के कंटेस्टेंट, उन्होंने भी रिक्वेस्ट करी है कि प्लीज़ मूस को भेज दीजिए, मूस जटाना। अब खबरें आना शुरू हो गई हैं कि तीन Wildcard Entry हो सकती है। ये Wildcard Entry इनको आप अच्छे से जानते हैं, ये कोई नए चेहरे नहीं है, आप इनको अच्छे से जानते हैं, Bigg Boss ओटीटी के कंटेस्टेंट हैं। पहला नाम है करण नाथ का, अक्षरा सिंह का और मूस जटाना का। बताया जा रहा है कि इन तीनों की Wildcard Entry होगी। मुझे इन तीनों से कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर एज अ ऑडियंस मैं बोलूं तो Bigg Boss को कुछ नया करना चाहिए, क्योंकि जनता ऑलरेडी इनको देख चुकी है। मेरे हिसाब से कुछ ऐसे कंटेस्टेंट भेजने चाहिए जिनको लोग अच्छे से उतना नहीं जानते हैं, या फिर जानते भी, अगर आप नोन लोगों को भेजना चाहते हो, जानते हैं, तो कुछ नए लोगों को भेजो जो कि नहीं कर चुके, जैसे कि ओटीटी जो कर चुके उन्हीं को ही भेजा जा रहा है। तो इससे टीआरपी और ज़्यादा लो हो रही है, लोगों को पता है कि इसने ऐसा गेम वहाँ पर खेला था। अब करण नाथ जो कि खुद दूसरे हफ्ते में ही Bigg Boss ओटीटी से आउट हो गए थे, मूस जटाना हिस्सा होंगी और अक्षरा सिंह होगी। अक्षरा ने तो अच्छा गेम खेला था, अक्षरा की एंट्री होगी। अब देखना होगा, देखने वाली बात होगी कि इनकी एंट्री के बाद Bigg Boss 15 की टीआरपी बढ़ती है या घटती है। तो दोस्तों comment करके बताइए आपके हिसाब से आपको क्या लग रहा है कि इनकी एंट्री के बाद शो की टीआरपी बढ़ेगी या फिर घटेगी। Bigg Boss से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक ही पहुँचते रहें। Thank you.